उर्फी जावेद का फोन नंबर हुआ लीक, अब इन दस लड़कों को महंगी पड़ेगी गंदी हरकत। उर्फी जावेद ने अब एक बार फिर कुछ लोगों की क्लास लगा डाली है। हालां की इस बार एक्ट्रेस का पाला दस से दस टीनेज बच्चों से पड़ा है। इंटरनेट सेंसेशन उर्फी जावेद आए दिन सुर्खियों में बनी ही रहती है। उर्फी को उनके अतरंगी ड्रेसिंग सेंस के लिए जाना जाता है। टीवी एक्ट्रेस अक्सर ऐसा कुछ पहन कर लोगों के सामने आ जाती हैं, जिसके बारे में कोई कलपना भी नहीं कर सकता था। वहीं इसे लेकर एक तरफ जहां लोग उनके कॉन्फिदेंस की तारीफ करते हैं, तो कई उन्हें जमकर खरी खोटी भी सुनाते हैं। इन सब के बीच हमने उर्फी को उन्हें परेशान करने वाले या उनके बारे में बुराबला कहने वाले लोगों को बढ़िया सबक सिखाते हुए भी देखा है। उर्फी कई बार करारे जवाब के साथ अपने हेटर्स की क्लास लगा चुकी है। अब एक बार फिर ऐसा ही कुछ देखने को मिला है। हालां की इस बार एक्ट्रेस का पाला एक साथ दस से दस लोगों से पड़ा। क्या है पूरा मामला। दरसल बीते कुछ दिनों से कुछ टीनेज बच्चे उर्फी को फोन पर गंदी गालियां दे रही है। इस बात का खुलासा खुद उर्फी जावेद नहीं किया है। हाली में टीवी एक्ट्रेस ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक स्टोरी शेयर की। इस स्टोरी में उर्फी ने एक लड़के को टैक कर बताया, ये बच्चा और इसके दस दोस्त मुझे लगातार कॉल कर रही है। मैं काफी समय से एक ही नंबर यूज कर रही हूं और मुझे नहीं पता कि इन्हें वो नंबर कहां से मिल गया। ये लोग मुझे गालिया दे रही हैं, आजकल बच्चों को होग क्या गया है, बिना वज़ा मुझे परेशान कर रही है। एक्ट्रेस आगे लिखती है, मैं इन दस के दस बच्चों के खिलाफ पुलीस शिकायत दर्स कराने जा रही हूं लेकिन अगर कोई इनके माता-पिता को जानता है, तो मुझे बताएं। इसके लिए मैं आपको इनाम भी दूंगी। बात यहीं खत्म नहीं हुई। टीवी एक्ट्रेस का गुसा उस वक्त और भड़क गया, जब इस लड़के ने उर्फी की ये स्टोरी भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेर कर डाली। एक्ट्रेस ने लिखा, अगली पेड़ी पूरी तरह बरबाद हो चुकी है। ये बच्चा इतना होने के बाद भी बेहत फक्र से मेरी स्टोरी शेर कर रहा है। उसे माफी मांगनी चाहिए लेकिन इसके बजाए ये इसकी नुमाईश कर रहा है। ऐसे लड़के लड़कियों को कॉल करते हैं और प्रैंक के नाम पर उन्हें गालिया देते हैं, फिर बेशर्म होकर इसकी नुमाईश भी करते हैं। बता दे कि ये पहली बार नहीं है, जब उर्फी ने इस तरह खुलेयाम किसी की क्लास लगाई हो, इससे पहले भी एक्ट्रेस कई बार ऐसा कर चुकी है। हालां कि कोई बच्चा उनके साथ ऐसा कुछ करेगा, इस बारे में तो उर्फी ने शायद ही सोचा होगा।